नमस्ते, Kusum ki Rasoi में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आप भी बारिश के मौसम में कुछ चटपटा और कचौड़ी पकौड़ी समोसे खाने का मन कर रहा हो तो आप ये पाँच मिनट वाला नाश्ता ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। ये समोसा कचौड़ी पकौड़ी को भी एकदम फील कर देगा और बहुत ही टेस्टी बना है। फ्रेंड्स, आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। मात्र एक कटोरी सूजी से आप ढेर सारा नाश्ता बनाकर रेडी कर सकते हैं। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर मैं ली हूँ उबले हुए आलू, बॉयल्ड आलू है ये, और इसे मैं आप चाहे तो ग्रेटर की सहायता से इसे ग्रेट भी कर सकते हैं या मैसर से आप मैस भी सकते हैं। मैं फोक की सहायता से इसे हल्का प्रेस करते हुए मैस लूँगी, देखिए इस तरीके से। और थोड़े बहुत आलू के गोटे रहेंगे ना तो खाने में भी अच्छा लगेगा। तो पूरा एकदम चोखे चोखा जिस तरह बनाते हैं ना उस तरीके से नहीं मैसिएगा इसे। चलिए इसे रखते हैं साइड में। उसके बाद थोड़ा सा सरसों तेल में यहाँ पर राई, जीरा, यहाँ पर दो हरी वाली मिर्च, थोड़ा सा मैं चना दाल डाली हूँ, फूला हुआ चना दाल है ये, 10 से 15 करी पत्ता और एक मीडियम साइज़ का प्याज डालकर इसे दो मिनट के लिए आप सौटे कर लें, मतलब दो मिनट के लिए आप इसे भूंज लें। उसके बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, मतलब एक चम्मच के लगभग, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। आप मसाला अगर यहाँ पर और डालना चाहते हैं जैसे हल्दी, जीरा पाउडर और धनिया पाउडर तो आप डाल सकते हैं, या काली मिर्च का पाउडर। तो यहाँ पर मैं दो मिनट भूनने के बाद उसके बाद डाल रही हूँ मैं जो आलू को मैश करके रखी थी उसे मैं डाल रही हूँ। उसके बाद इसे मतलब हमें आलू को भी ज़्यादा नहीं भूनना है, तो दो मिनट में आलू को भूनूंगी। तो यहाँ पर डाल रही हूँ मैं स्वाद अनुसार नमक। उसके बाद अच्छे से नमक के साथ आलू को मिक्स कर लेते हैं। एकदम मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे अच्छे से एकदम आलू को मैं भून ली हूँ दो मिनट के लिए। उसके बाद इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं ठंडा करने के लिए। तो इसे हम ठंडा करने के लिए साइड में रखते हैं। इसी कढ़ाई में मैं ले रही हूँ मीडियम साइज़ के ग्लास से तीन ग्लास पानी। तीन ग्लास पानी ले रही हूँ फ्रेंड्स। अगर आप चाहे तो मेजर के लिए एक गिलास सूजी ले सकते हैं, उसी से मेजर करके तीन गिलास पानी लीजिए। या आप कटोरी से ले रहे हैं तो एक कटोरी सूजी में तीन कटोरी पानी रखिए। उसके बाद नमक और दो बड़े चम्मच यहाँ पर डाल दीजिए कोई सा भी ऑयल। उसके बाद यहाँ पर मैं सूजी को डाल दी हूँ। पानी को एकदम गर्म मत कर दीजिएगा इसे, मतलब हल्का एकदम आप हाथ को टच करें ना तो थोड़ा आपका हाथ सह सके उतना गर्म होना चाहिए बस। उसके बाद सूजी डालकर इसे अच्छे से एकदम डो के रूप में लाना है हमें। देखिए इस तरीके से। देखिए तो ये एकदम गाढ़ा भी हो गया है, सूजी भी हमारे अच्छे से पक गई है। तो इसे रख देते हैं ठंडा होने के लिए साइड में। उसके बाद हम लोग एक घोल बनाकर रेडी करेंगे, जिसके लिए मैं यहाँ पर ली हूँ एक कटोरी मैदा, हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, उसके बाद यहाँ पर ली हूँ चिली फ्लेक्स और नमक। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। मतलब कि उतना मिक्स करना है कि ये थोड़ा गाढ़ा रहे और इसमें गुठलियाँ वगैरह ना रहे, गांठें वगैरह ना रहें। तो मैं इसे अच्छे से देखिए कर ली हूँ मिक्स। देखिए चम्मच की सहायता से ये अच्छे से मिक्स हो जाएगी। उसके बाद ये इस तरीके से इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी रहनी चाहिए फ्रेंड्स, आपको मैं अच्छे से दिखा दी हूँ। उसके बाद देखिए ये हमारा जो सूजी है ये ठंडा भी हो चुका है और इसे मैं थोड़ा आटे की तरह गूँथ लेती हूँ। देखिए इस तरीके से। इसलिए मैं बोल रही थी फ्रेंड्स, पानी का मेजरमेंट ना अच्छे से करके डालिएगा, ये आटे के डो के रूप में आ जाएगी और अच्छे से ये गुथा भी जाएगी। तो चलिए इसे मैं थोड़ा गूँथ लेती हूँ और इसे आप थोड़ी छोटी छोटी लोइयाँ लेकर, मतलब दो बड़ी रो, जैसे रोटी होती है ना, तो दो रोटी को एक साथ मिला के इस तरीके से आपको यहाँ पर पेड़े लेने हैं। उसके बाद इस तरीके से बेल लीजिए। थोड़ा सा जो चकला में हमारा उसमें आप ऑयल भी लगा सकते हैं, बेलने में भी आप ऑयल लगा सकते हैं, अच्छे से बेला जाएगी ये। उसके बाद कोई सा भी आप ग्लास लीजिए, छोटा ग्लास एकदम मत लीजिएगा, जैसे अगर नॉर्मल पानी पीने के लिए आप ग्लास यूज़ करते हैं ना, उतना बड़ा ग्लास लेना है और इसे आप इस तरीके से कट कर लीजिए, पूरी जैसे होती है ना उस तरीके से। आप चाहे तो इस तरीके से बेल भी सकते हैं, पूरी की शेप में आप बेल भी सकते हैं, मगर कट करके करिएगा ना तो इसका शेप बहुत अच्छा आएगा। अब जो हमने आलू की फीलिंग बनाई है इसके अंदर इस तरीके से भर लेना है। देखिए पूरा एकदम इस तरह को फील नहीं करना है, बस इस तरीके से हमें यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमें बस भरना है। चलिए सभी नाश्ते को मैं इसी तरीके से आलू इसके अंदर भर कर रेडी कर लेती हूँ। तो चलिए इसमें भी मैं आलू को इसमें एक और भर के मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए तो चलिए फटाफट से मैं भर लेती हूँ। फ्रेंड्स अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही है तो छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप में हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अब देखिए जो हमने घोल बनाया था मैदा का, वो इसमें अब हम डाल देते हैं। इस नाश्ते को जो मैं बनाई हूँ इसमें इस तरीके से डाल के डिप कर लीजिए, ताकि हम जब फ्राई करें ना इसको तो आलू जो है ना वो बाहर ना आए। तो चलिए एकदम अच्छा से ये कोट हो चुकी है। तो मैं इसे अब मैं तेल को गर्म करने के लिए रख दी थी, उसके बाद यहाँ पर मैं इसे फ्राई कर लूँगी फटाफट से डाल के। बस अब हमें यहाँ पर अलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लेना है। बहुत ही झटपट और बहुत ही फटाफट से एकदम सुबह के breakfast में या शाम के इवनिंग के स्नैक में आप इसे बना सकते हैं। तो देखिए कितना अच्छा कलर भी आया है फ्रेंड्स, और ये अच्छे से फ्राई भी हो गई है। तो इसे मैं तेल से निकाल ली हूँ और इसकी कर लेती हूँ प्लेटिंग। देख सकते हैं एकदम ऊपर से कुरकुरी क्रिस्पी, अंदर से एकदम नर्म नर्म सॉफ्ट एकदम बनकर हमारा ये नाश्ता एकदम बनकर रेडी हुआ है फ्रेंड्स, और बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी हुआ है। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। आप इसे हरी चटनी या शाम में इसे चाय वगैरह के साथ खाइए, बहुत ही अच्छा बनेगा। और बच्चों के लंच बॉक्स में दीजिए, बच्चे भी खुशी खुशी खा लेंगे। I hope कि हमारी ये recipe आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.